नमस्कार, City Post live के इस चुनावी पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपको पता है कि तेजस्वी यादव ने upendra kushwaha को महागठबंधन में शामिल करा लिया है। upendra kushwaha महागठबंधन में शामिल हुए हैं या यूपीए में हैं, ये तो वही बताएंगे, क्योंकि सीधे लालू यादव या तेजस्वी यादव के जरिए पार्टी में या गठबंधन में घुसने की बजाय कांग्रेस को उन्होंने जरिया बनाया महागठबंधन में आने का। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने लालू यादव का नाम तो लिया, राहुल गांधी का भी नाम लिया, लेकिन एक बार भी तेजस्वी यादव का नाम नहीं लिया और कभी भी महागठबंधन का नाम नहीं लिया, यूपीए कहते रहे। तो यूपीए मतलब उसके नेता तो राहुल गांधी हैं और महागठबंधन बिहार में है, उसके नेता तेजस्वी यादव हैं आज की तारीख में। तो upendra kushwaha महागठबंधन में या यूपीए में आ गए हैं, सीट तो उनको तेजस्वी यादव से ही लेना है। तो तेजस्वी यादव से कितनी सीटें ले पाएंगे, इसको लेकर पेंच फंसा हुआ है। मैं आपको बता दूं कि अभी तक लालू यादव ने केवल चार सीट क्लियर किया है और ये है काराकाट, जहां से खुद upendra kushwaha सांसद हैं, उजियारपुर जहां से upendra kushwaha के दूसरे सांसद हैं रामकुमार शर्मा, तीसरा गोपालगंज है जो रिजर्व सीट है और तीसरा चौथा भी रिजर्व सीट है जमुई। यानी चार सीट उन्होंने फाइनल किया है। और पांचवा सीट जो चाहते हैं upendra kushwaha की पार्टी के नागमणि, जहानाबाद या चतरा में से कोई मिले, उसमें से दोनों सीट पर पेच फंसा हुआ है। जहानाबाद से RJD के नेता सुरेंद्र यादव हैं, वो ताल ठोक रहे हैं, पीछे हटने को तैयार नहीं हैं। दूसरी तरफ चतरा से बालू कारोबारी सुभाष यादव हैं, वो एक महीना से चुनाव प्रचार कर रहे हैं, यानी लालू यादव की तरफ से हरी झंडी उनको मिल चुकी है, लगातार चुनाव मैदान में जमे हुए हैं। तो उनको भी पीछे हटाना मुश्किल काम होगा, क्योंकि पहले भी उनको टिकट मिलने वाला था, मिल नहीं पाया और वो दुखी थे। इस बार लालू यादव ने उनको हरी झंडी दे दी है तो नाराज उनको नहीं करेंगे और वो बहुत खास हैं लालू यादव के। तो सुभाष यादव एक तरफ हैं, एक तरफ सुरेंद्र यादव हैं, दोनों खास हैं और दोनों खास की वजह से upendra kushwaha की पार्टी से जो सीटों का तालमेल होना है महागठबंधन में, उसमें पेंच फंस गया है। अब नागमणि जो सबसे अहम भूमिका निभा चुके हैं upendra kushwaha को महागठबंधन में लाने में, उनको ही सीट नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। तो क्या नागमणि RJD के टिकट पर लड़ेंगे चुनाव, ये भी सवाल उठता है। तो पेंच फंसा हुआ है और इसी पेंच को सुलझाने के लिए upendra kushwaha नागमणि जा रहे मिलने लालू यादव से रांची रिम्स में, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। तो रांची रिम्स में उनतीस तारीख को upendra kushwaha पहुंचेंगे। हमारे रांची संवाददाता के अनुसार upendra kushwaha की मुलाकात रांची में लालू यादव से उनतीस दिसंबर को होनी है और उस मुलाकात के दौरान नागमणि भी हो सकते हैं। तो कोशिश जारी है कि नागमणि के लिए कम से कम एक सीट तो मिल जाए, जहानाबाद या उजियार, उजियारपुर तो सीट मिला ही हुआ है, जहानाबाद या चतरा से मिल जाए कोई एक सीट, लेकिन दोनों में से कोई सीट मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा नहीं दिख रही है। तो परेशानी बढ़ी हुई है नागमणि की, upendra kushwaha की। अब देखिए किस तरह से पेच सुझल, सुलझता है, क्योंकि महागठबंधन का स्वरूप बहुत बड़ा हो गया है। लालू यादव तो हमेशा माया समीकरण पर ही चुनाव जीतते रहे हैं और राजपाट भी करते रहे हैं, लेकिन अब आज की तारीख में उनके बेटे तेजस्वी यादव ने महागठबंधन में कुशवाहा को भी शामिल करा लिया है और सन ऑफ मलाह को भी करा लिया है। दोनों ही अपनी जाति के बड़े नेता हैं और बड़े महत्वाकांक्षी भी हैं, तो कितनी सीटें मांगेंगे इसको लेकर पेंच फंसा हुआ है। upendra kushwaha के बारे में कहा जा रहा है कि छः सीटें उनको RJD देने को तैयार हो गई है, लेकिन छः में से चार ही सीट क्लियर हुआ है कि कौन सीट मिलेगा। दो सीट जो चाहिए उनको मिल नहीं पा रहा है। तो अब लालू यादव से मुलाकात के बाद पता चलेगा कि upendra kushwaha को कौन कौन सी सीट मिलती है। वैसे मैं आपको फिर एक बार से बता दूं कि अभी केवल चार सीट ही लालू यादव ने फाइनल किया है, वो है काराकाट, उजियारपुर, गोपालगंज, जमुई, जहानाबाद नहीं हुआ है। तो काराकाट, उजियारपुर, गोपालगंज, जमुई, ये चार सीट ही लालू यादव ने फाइनल किया है। जहानाबाद भी अभी क्लियर नहीं हुआ है, चतरा भी क्लियर नहीं हुआ है। और बातचीत चल रही है कि मुजफ्फरपुर या मोतिहारी में से कोई एक सीट ralospa की मांग है। तो अब तो सन ऑफ मलाह भी आ चुके हैं, तो मुजफ्फरपुर से ही वो चुनाव लड़ेंगे, ज़्यादा संभावना है। तो मुजफ्फरपुर तो मिलेगा नहीं, हो सकता है मोतिहारी सीट उनको मिल जाए, क्योंकि मोतिहारी सीट बीजेपी के कब्जे में है। RJD कोशिश कर चुकी है उस पर कब्जा करने का, लेकिन अब आज तक कर नहीं पाई है। तो हो सकता है ये सीट मिल जाए, तो वो सीट जितना कितना आसान होगा ये भी देखने वाली बात होगी। तो महागठबंधन में भी आने वाले दिनों में एनडीए की तरह ही या एनडीए से ज़्यादा घमासान होने की संभावना है सीटों के बंटवारे को लेकर। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत साधुवाद। नमस्कार।